देव भूमी यानि देवों की भूमी उत्तराखंड में आपको उचे उचे पहार, हर्याली और मंदिर देखने को मिलेंगे। इन्हें देखने के लिए दूर दूर से हर साल लाखों की संख्या में लोग आते हैं। मगर क्या आप लोग ये जानते हो कि मंदिरों, कहारों और हर्याली से सजा उत्तराखंड अपना एक दरावना इतिहास में बयां करता है। यहां पर कई ऐसी रहस्यमई घटनाएं होती रहती हैं, जिन्हें सुनकर रोंटे खड़े हो जाते हैं। यहां पर कई दरावनी जगहें हैं, उन्हीं में से एक है, चमपावत जिले के लोहाघात में स्थित मुक्ती कोठरी। इस कोठरी के पीछे की कहानी को जानकर होश उर जाएंगे। दरसल, आज मुक्ती कोठरी के नाम से जानी जाने वाली ये जगह कभी एक खूबसूरत बंगला हुआ करती थी, जिसमें एक ब्रिटिश फैमिली रहती थी, बाद में उस फैमिली ने इस बंगले को अस्पताल बनाने के लिए दान कर दिया। एभी नामक बंगले के बारे में पता करने पर पता चला कि यह 1900 के दशक में उसके मालिक के नाम पर रखा गया था। मौरिस मरी जों को मारता था या वो प्राकृतिक रूप से मरते थे, लेकिन इस बात को लेकर खासकर आसपास के लोगों में कोई ब्रम नहीं था कि यह पूरा क्षेत्र भूत प्रेत और मृत आत्माओं का गड़ है। जिसमें लोगों के अनुसार यहां भूत की धांग बर दो आत्माओं को रात को कई बार लोगों ने टहलते हुए देखा है। 1915 के आसपास यह हॉस्पिटल भारत के जाने माने हॉस्पिटल्स में से एक था और यहां पर देश भर से लोग अपना इलाज कराने के लिए आते थे। इतना प्रगाड हो गया था कि लोग डॉक्टर मॉरिस को भगवान मानने लगे। अगर डॉक्टर मॉरिस बता देते कि यह मरीज दो दिन में मर जाएगा तो उसका मरना तै मान लिया जाता था। ऐसे में लोग मरीजों को नीचे बने एक घर में छोड़ कर जाने लगें जिसे मुक्ती घर या फिर मुक्ती कोटरी कहा जाता था। ज्यादातर मरीज तो सच मुच मर जाते थे लेकिन कुछ बच जाते थे। लेकिन उनका कोई वहां सगा संबंधी नहीं होता था जो उसे घर ले जाए। माना जाता है कि उन मुरित लोगों की आत्माएं आज भी हॉस्पिटल और मुक्ती कोटरी के आसपास घूमती रहती हैं। ऐसे में डॉक्टर मॉरिस उन जिन्दा लोगों जिनकी किसी को जरूरत नहीं थी उन पर रिसर्च करने लगे। ऐसा बताया जाता है कि डॉक्टर मॉरिस उन जिन्दा इंसानों के ब्रेन को खोल देते थे और इस बात को पता लगाने की कोशिश करते थे कि एक जिन्दा व्यक्ती और मृत व्यक्ती के दिमाग में क्या अंतर आता है। इस तरह से वह जिंदा व्यक्ति को इंजेक्शन देकर जिंदा और मुरित की बीच की अवस्था में रखते थे लेकिन दिल्ली के एक डॉक्टर ने इस बात का परदाफाश कर दिया और वो आधा जिंदा और आधे मरे इंसानों ने बीच में ही दम तोड़ दिया और उनका शोध आगे नहीं बढ़ सका उनके मरने के बाद इस जगह को बंद कर दिया गया ऐसा माना जाता है कि उन सबकी आत्माएं आज भी उस हॉस्पिटल और मुक्ती कोटरी के आसपास घूमती रहती हैं इसलिए एबट माउंट को भूतों का गड़ माना जाता है इस चैनल पर हम हर हफते एक स्टोरी लेकर आते हैं तो फिर देर किस बात के चलिए शुरू करते है इस रुमान्चक सफर को उम्मीद करते हैं कि ये स्टोरी आपको बहुत पसंद आएगी अगर आपको यह स्टोरी पसंद आती है तो कृपया हमें कमेंट करके जरूर बताएं